क्या हले दोस्तों, welcome to guess the output video series presented by learning light hindi on c programming language यहाँ पर इस वीडियो पर आप लोग screen पर एक c program को देख रहे हैं आप इस वीडियो को अभी pause कीजिए और screen पर जो source code है उसे टीक से देखिए और यह guess कीजिए कि इस program का output क्या होगा जब आप लोग इस program के output को figure out करेंगे तब ही आप लोग play button को वापस क्लिक कीजिए, मैं इस program को run करूँगा और जो भी output आएगा उसे explain करूँगा अभी मुझे लगता है कि आपने इस program का output को guess किया है तो मैं इस program को run करूँगा और output दिखाऊँगा तो मैं build and run करूँगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस program का output है x equal to 30, y equal to 20 तो अभी हम लोग यह देखेंगे कि यहाँ पर इस तरह का output क्यों आया यहाँ पर अगर हम लोग इस program की source code को देखे तो हमने x और y variable को declare किया है और हमने इस x variable को 10 से initialize किया है और y variable को यह value 100 से initialize किया है और बाद में यहाँ पर एक statement है x plus equal to 20 और एक और statement है y equal to plus 20 बाद में हमने print of statement को यूज़ करके x और y variable के value को print out किया है यहाँ पर यह statement जो है x plus equal to 20 यह exactly equal to x equal to x plus 20 तो जैसे मैंने previously बताया हमने इस x variable को 10 से initialize किया है तो यह statement execute होने के बाद यह बन जाएगा x equal to 10 plus 20 तो यहाँ पर जो 10 plus 20 30 जो आता है उस value को इस x variable के अंदर store किया जाता है तो x variable contain करेगा 30 तो हमारे output पर भी आया है x equal to 30 ठीक है अभी हम लग यह देखेंगे कि y equal to plus 20 यहाँ पर यह statement यहाँ पर यह जो statement है यह exactly equal to y equal to plus 20 यहाँ पर यह जो plus है यह एक unary operator है और यहाँ पर यह plus 20 इंडिकेट करता है यह एक positive value है जैसे कि minus 10 minus 5 यह सब negative values है उसी थरह plus 10 और plus 20 यह सब positive values है यहाँ पर यह plus यह इंडिकेट करता है कि यह एक positive value है तो यह statement की वाज़ा से y variable के अंदर positive value 20 को store किया जाता है उसकी वाज़ा से जब हम लोग इस program को run करते है तो हमें मिलता है output x equal to 30 और y equal to 20 यहाँ पर इस statement पर अगर यहाँ पर y equal to minus 20 होता तो अगर मैं इस program को अभी save करके build and run करूंगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं y equal to minus 20 आया है तो यहाँ पर minus 20 का मतलब है कि negative 20 तो यहाँ दोस्तो इस tutorial के लिए मुझे उम्मीद है कि आपने इस video के जरीए कुछ सीखा है और अगर आपको यह video अच्छा लगा तो आप लोग जरूर इसे like कीजिए और आपके दोस्तों के साथ share भी कीजिए और हमारे YouTube चानल Learning Light Hindi पे जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी मैं नए वीडियो से अप्लोड करूँगा तो आप लोगों को एक का इमेल नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो यह हुँ दोस्तों उनसे कीन thank you for watching और मैं आप लोगों को next video पे मिलूँगा